हेलो हेलो फ्रेंड, नमस्ते। कैसे हो आप सभी? I hope सभी ठीक होंगे। और ये मेरा ब्लॉग है, बारिश हो रही थी तब का, और बारिश होके तो बंद हो गई थी। अभी का है, दो तीन दिन पहले का। तो दीपावली की भी साफ़ सफाई चल रही है और बारिश ने मेरे घर की इतनी हालत ख़राब कर दी है, बहुत ज़्यादा कर दी थी। तो बस मैं उसी को लग रही थी कि बाकी साफ़ सफाई तो जो चल रही है वो चल ही रही है। मतलब इतनी बारिश लगातार कई दिन हुई कि उसकी वजह से दीवार पर सीलन सी आ गई है इधर। और उससे क्या हो रहा है ना कि सीलन तो आ ही गई है, पर ऐसा फपूड़न फपूड़न सी जैसी लग रही है दीवार पर, हरा हरा सा लग रहा है, दिख नहीं रहा है इस वीडियो में, दिख रहा हो तो आप देखना, ये दिख रहा है इधर को। तो बहुत गंदा लग रहा था, बहुत गंदा, सीलन भी है अभी और फपूड़न सी भी। तो मैंने बस कपड़ा लिया है एक और इसको रगड़ रही हूँ, साफ़ कर रही हूँ अच्छे से। बहुत गंदा लग रहा था देखने में, सच में कोई देखता आगे घर को तो ऐसा लग रहा था कि पता नहीं किसमें मतलब जंगल है क्या है। तो मैंने सोचा कि चलिए पहले दीवार वगैरह इनको साफ़ कर लेती हूँ, नहीं तो बहुत गंदा लग रहा है घर। तो साथ के साथ ही मैं फ़ोटो वगैरह भी साफ़ करती जा रही हूँ, क्योंकि पूरी सफाई तो चली ही रही है। तो वही मैं दीवार पर लग रही थी और ये देखिए फ़ोटो वगैरह भी साफ़ करती जा रही हूँ मैं साथ के साथ ही। और मतलब इधर इधर साइड की पूरी जो दीवार है, इधर से पानी लगा है और इधर मतलब मकान इतना ऊंचा नहीं जो बराबर में है, तो उसकी वजह से क्या होता है ना कि इतनी सीलन आती है बहुत ज़्यादा। तो अभी मेरा काम सारा पड़ा है, कुछ भी नहीं हुआ। मतलब देखिए, ये देखिए, दिख रही होगी आप लोगों को दीवार इतनी गंदी हो रखी है। एक तो दीपावली की सफाई चली रही और इसमें बारिश ने और पूरा ही घर की हालत ख़राब कर दी है। एक तो दीपावली और ऊपर से बारिश ने इतनी हालत ख़राब कर दी है कि बहुत ज़्यादा। तो मैं इसलिए लग रही थी कि इसको साफ़ कर दूं, कितना गंदा लग रहा था फफूड़न सा। और ये देखिए दीवार पे जहाँ सीलन है वहाँ अलग से ही पता चल रहा है। तो मेरा मतलब काम कुछ हो गया था, जैसे किचन में चाय वगैरह ब्रेकफास्ट वगैरह बन गया था, इन लोगों ने खा लिया था और ड्यूटी भी गए थे ये शायद, और मैं अपने उससे लग गई थी काम से। तो ये देखिए दीवार घिसती है, मैंने इधर को साफ़ कर दिया इधर उधर की, और बहुत ही गंदी हो रही है, बहुत गंदी सच में। तो बारिश जैसे पड़ती रहे और खुल जाए तो इतना नहीं मालूम पड़ता, थोड़ी सी हवा लग जाती है। पर एक हफ्ता जो दो बार बारिश हुई ना लगातार, एक एक हफ्ता, पिछले हफ्ता हुई, पिछली बार हुई तो कुछ भी नहीं, और इस हफ्ते ही हुई लगातार हुई, क्योंकि उसमें बिल्कुल भी बारिश ने एक मिनट को भी नहीं रुकी, और थोड़ी बहुत रुक जाती है, हवा लगती रहती है तो ठीक रहता है, पर बारिश नहीं रुकी। अभी ये वाला जो रूम सामने दिख रहा है इसकी दीवार और रह गई है, इसकी भी करूँगी। तो मैंने सोचा कि पहले ना चलिए दीवार वगैरह हो गई है सब, पोछा लगा लेती हूँ मैं।
साथ के साथ ही दीवार साफ़ करती जानी पहुँचा और ये सॉक्स पर इन पर कपड़े वगैरह भी धोऊँगी तो मैं वही लग गई थी करने के लिए। और हालत ख़राब हो जाती है करते करते, सच में एक काम बढ़ जाए, एक तो वैसे ही साफ़ सफ़ाई चल रही है और एक काम ऊपर से बढ़ जाए तो बहुत ज़्यादा हालत ख़राब होती है। तो ये देखिए मैं इधर उधर से लगा लाई हूँ, सॉरी। और अभी भी ऐसा हो रहा था, उस दिन धूप निकल रही थी, थोड़ा लेट से निकली थी, मतलब लेट से क्या धुंध सी पड़ती है, तो दिल्ली में तो धुंध सर्दी हो या कुछ भी नहीं हो फिर भी धुंध सी रहती है। तो थोड़ा लेट से निकली थी और मैं लग रही थी अपना, ये तो मना कर रहे, बोले रहने दें, सूख जाएगा तब अच्छे से कर लेंगे। पर मैंने सोचा कि ना अच्छा नहीं लग रहा था, आप लोगों ने देखा होगा चारपाई के पास में इतना गंदा लग रहा था देखने में बहुत ज़्यादा। तो मैंने बोला कि ये चले गए थे तो मैंने सोचा चलिए मैं कर देती हूँ। और पूरी करवा चौथ की मेहंदी वगैरह भी मेरी ख़राब हो गई। आज एडिटिंग कर रही हूँ, आज बोल रही हूँ कि ना सफाई वगैरह करवा चौथ से पहले करवा लेनी चाहिए, नहीं तो पूरी मेहंदी वगैरह नेल पेंट वगैरह जो भी लगवाई थी सारी बर्बाद हो गई मेरी। सोच रही थी कि नेल पेंट एक हाथ पे ही लगवा के आई और पैरों पे लगवाई, दूसरे हाथ पे सीधे पे तो लगवाई नहीं, फिर भी बेकार हो गई काम में, क्योंकि पानी में हाथ रहता है चौबीस घंटे, साफ़ सफाई करो, बर्तन वगैरह हैं, कपड़े वगैरह, तो चौबीस घंटे पानी में हाथ रहेगा तो ख़राब होनी होनी है। और कितना भी सोच रही मैं करवा चौथ से पहले करूँगी करूँगी पहले करूँगी, नहीं हो पाया था। तो ये देखिए अब आ गई हूँ मैं इधर किचन के पास में। तो ये दीवार भी देखिए क्या हाल हो रखा है। और ये फ़ोटो जो लग रखी है, ये देखिए इतनी फफूड़न आ रखी है, मतलब पूरी हरी हरी हो गई है ये। इनको धूप में रखूँगी, निकाल रही हूँ इनको सभी को। तो ये देखिए कितना बुरा हाल हो रखा है, ऐसे ही नहीं कर रही मैं। और मैंने इधर तो गीला कपड़ा गीला कर लिया है, ये वाला कपड़ा, क्योंकि ये देखिए यहाँ टंग रही थी, वहाँ कितना बुरा हाल हो रखा है, पूरा घर बुरा हो रखा है, बहुत ही ज़्यादा बेकार हो रखा है। तो मैं इधर की भी दीवार को साफ़ कर लेती हूँ अच्छे से। और ये जो तस्वीर टंग रही थी ना, ये पेंटिंग लग रही थी, ये पेंटिंग वाली जगह तो अच्छे से हो भी नहीं रही है क्लियर। तो मैंने सोचा जितनी हो रही है उतनी कर देती हूँ। और ये तो देख ही सकते हो आपकी पूरी कैसी हो रखी है दीवार।
बहुत बेकार हो रखी है, बहुत ज़्यादा बेकार हो गई थी। और इधर बोर्ड वगैरह भी था तो मुझे डर भी लग रहा था बहुत ज़्यादा। और सच में बारिश नहीं होती ना तो इतनी हालत ख़राब भी नहीं होती। और बारिश की वजह से ज़्यादा हो गई तो मेरी तो डबल मेहनत हो गई, एक तो बारिश और दीपावली की साफ़ सफ़ाई, बारिश ने तो पूरा घर बर्बाद कर दिया है। तो ये देखिए, अभी मैं ये फ़ोटो वगैरह लेके जाऊँगी, उधर रूम में धूप आ रही है तो उधर रख दूँगी और इधर से पहले साफ़ सफ़ाई कर लेती हूँ। और अभी ये कट्टे में ना मेरा जो ता मतलब स्टील का जो बर्तन है चावल वाला, ये पच्चीस किलो का ले आए थे, मैंने मना किया। तो वो उसमें चीनी वगैरह रखी है, मैं इसमें जगह नहीं है कि इसमें पलटूँ तो ये चावल मेरे इधर ऐसे ही रखे हैं। और देखती हूँ, दूसरा लेके आऊँगी, नहीं तो क्या करूँगी, नहीं तो ये भी सीलन से पता नहीं खुल गया है कट्टा, ये बोरी कहीं ख़राब ना हो जाए तो लगभग मेरी दीवार साफ़ हो गई है। बस उस रूम की रह गई है और उस रूम की तो कर ही लूँगी, जाऊँगी इधर से पोंछा लगा के तो। तो ये देखिए किचन अभी मेरा हाँ, कुछ कुछ काम हो गया है किचन में, कुछ भी नहीं, कुछ नहीं हुआ है। और तो दीवार तो हॉल की तो सारी साफ़ हो गई। और अब तो धूप निकल रही है अच्छी तो अब नहीं है इतना। मतलब घर में ऐसी स्मेल सी भी हो गई थी इससे फफूड़न से, सीलन से तो बहुत ज़्यादा स्मेल सी आ रही, रूम फ्रेशनर भी मार रही थी डेली, फिर भी पता नहीं ऐसी सीलन सी आ रही, अब धूप निकल रही है तो तब जाके थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। और दीवार वगैरह भी अब क्लियर हो गई, पोंछ भी दिया मैंने तो बिल्कुल अब क्लियर हो गई है। पोंछने से यह जो मेरे को स्मेल सी आ रही थी ना, वो भी नहीं आ रही और अब तो धूप से क्लियर हो गई है। तो बाकी तो मेरी लगभग साफ़ सफ़ाई हो गई है, दो तीन दिन क्लीनिंग वगैरह के ब्लॉग आएँगे क्योंकि पूरा मैंने शूट कर रखा है, वही है। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, पसंद आया तो लाइक शेयर करना, जो भी चैनल पर न्यू आते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़, आप लोग अपना सपोर्ट देना। तो बाय, कल मिलती हूँ आप लोगों से।